Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं पांच ऐसे पॉइंट्स के बारे में जो Extreme E motorsports event को सबसे डिफरेंट बनाता है जितने भी motorsports इवेंट हमारे ऑल ओवर the globe चल रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो इसको डिफरेंट बनाता है वो है हमारा इसका कॉन्सेप्ट। अगर आपने इसके कॉन्सेप्ट को समझा तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से ये motorsports इवेंट टोटली डिफरेंट है हमारे जितने भी motorsports इवेंट है उनसे। तो कॉन्सेप्ट की अगर बात करी जाए तो इस कॉन्सेप्ट को लाने वाले जो दो लोग हैं वो हमारे motorsports इवेंट में बहुत नामी हैं। सबसे पहले हैं हमारे फार्मूला ई के सीईओ अलेक्जेंडर अगैग एंड दूसरे हैं हमारे विंटेज ड्राइवर गिल दे फ्रेमन। ये दोनों ही लोग जो है motorsports इवेंट के अंदर बहुत पॉपुलर हैं। एक जो है हमारे मैनेजर रह चुके हैं हमारी मैकलेरन टीम के लिए, दूसरे जो हैं हमारे सीईओ हैं फार्मूला ई के लिए। तो ये दोनों लोग जो हैं एक साथ आए और इन्होंने जो है एक नया कॉन्सेप्ट निकाला जिसके थ्रू motorsports का जो मेजर कॉन्सेप्ट रहा है वो हमारा रेस टू रोड कॉन्सेप्ट रहा है और दूसरा एंटरटेनमेंट रहा है। लेकिन इस motorsports इवेंट के अंदर जो है उन्होंने एक और चीज़ जोड़ी जिसका नाम है एनवायरनमेंट awareness. तो ये जो एनवायरनमेंट awareness है इसको जब जोड़ा गया motorsports के थ्रू तो यहाँ पे तीन कॉन्सेप्ट निकल के आते हैं या फिर तीन मेजर आइडियाज़ निकल के आते हैं। सबसे पहला तो एंटरटेनमेंट जो हमें motorsports से देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है। दूसरा है हमारा रेस टू रोड कॉन्सेप्ट। जो रेस टू रोड कॉन्सेप्ट है वो क्या होता है कि हमारे जितने भी रेसिंग्स होते हैं उसके थ्रू जितने भी डेटा जनरेट होते हैं या फिर जितने भी टेक्नोलॉजीज़ डेवलप करी जाती है उनको जो है हम इस तरीके से टेस्ट करते हैं ताकि जो हम कॉमन लोगों के लिए व्हीकल्स बनाएं तो उसके अंदर जो है वो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया जाए। आपके ब्रेक्स हो गए, आपके स्टीयरिंग हो गए, आपके जितने भी एरोडायनामिकली या फिर जितने भी आईसी इंजन के अंदर चेंजेस आते हैं टेक्नोलॉजिकली वो सबसे पहले हमारे रेसिंग में टेस्ट किए जाते हैं, फिर उसके बाद जो है वो रोड कॉन्सेप्ट पे आते हैं। तीसरा जो सबसे बड़ा पॉइंट Extreme E के अंदर जोड़ा गया वो था हमारा एनवायरनमेंट awareness. अब एनवायरनमेंट awareness को जोड़ने के साथ साथ जो है यहाँ पे इन्होंने एक रिसर्चर्स की टीम बनाई जो बेसिकली जितने भी ट्रैक्स पे ये लोग रेस करेंगे वहाँ पे जाके जो है ये एक रिसर्च कंडक्ट करेंगे ताकि समझ सकें कि ये किस तरीके से एनवायरनमेंट इम्पैक्ट हुआ है और हम क्या-क्या कर सकते हैं इसको इम्प्रूव करने के लिए। तो जो सबसे पहला पॉइंट था, जो सबसे डिफरेंट लगा इस पूरे motorsports डिज़ाइन करने में, वो था इसका कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट बहुत यूनिक है और मुझे लगता है ये, ये कॉन्सेप्ट जो है बहुत लंबा चलने वाला है और लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा यूएसपी है इस पूरे टूर्नामेंट का या फिर पूरे motorsports इवेंट का वो है इसके ट्रैक्स। अब ट्रैक्स जो हैं इसके बहुत यूनिक हैं। इन ट्रैक्स की अगर बात करी जाए तो बहुत डिफरेंट है और इनको चूज़ करने के पीछे जो माइंडसेट है वो बहुत अलग है। आपने सुना होगा कि हमारे एनवायरनमेंट में जो है बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आ रहा है। अब वो इम्पैक्ट जो है हमारा डिफॉरेस्टेशन भी हो सकता है, डेजर्टिफिकेशंस भी हो सकता है, मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स भी हो सकता है, रिट्रीटिंग माउंटेन ग्लेशियर्स जो इनका कॉन्सेप्ट है वो इसमें जोड़ा गया है, और राइजिंग सी लेवल। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अगर हम जोड़ें तो हमें देखने को मिलेगा कि हम किस तरीके से हमारे एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट कर रहे हैं।
तो जो इनका ट्रैक चूज़ करने का जो कॉन्सेप्ट है वो यही है कि हम इन पांच एरियाज़ को टारगेट करें जहाँ से जो है हम अवेयरनेस भी बढ़ाएं, हमारा motorsports का जो एंटरटेनमेंट है पर्पस वो भी सॉल्व हो, दूसरा जो हमारी व्हीकल है उसको भी जो है हम हार्श कंडीशन के अंदर टेस्ट कर सकें। तो ये सारी चीज़ों की अगर मैं बात करूँ तो जिनका कॉन्सेप्ट निकाला, जिन्होंने ट्रैक चूज़ किया, वो दोनों ही जो है बहुत डिफरेंट है, उसके पीछे प्रॉपर एनवायरनमेंट को जो है ये लोग टारगेट कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे इसके तीसरे पॉइंट के बारे में जो बहुत डिफरेंट है किसी भी motorsports इवेंट के बारे में। तीसरा पॉइंट जो इन्होंने यहाँ पे चूज़ किया है या फिर जो इसको बहुत डिफरेंट बनाता है सारे motorsports इवेंट से, वो है इसका जेंडर इक्वालिटी। जितने भी motorsports के बारे में आपने सुना होगा अभी तक, वहाँ पे जो है कभी भी एक वुमेन एंड एक मेन एक ही रेस के अंदर कभी नहीं आए होंगे। वुमेंस की अलग टीम बनती है, मेंस की अलग टीम बनती है, और ज़्यादातर motorsports इवेंट जो है वो जो हमने देखा है वो हमारा जो है एक मेल डोमिनेटिंग इंडस्ट्री है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट के अंदर सेम ट्रैक पे सेम टीम के अंदर से दो ड्राइवर रहेंगे, वो दोनों ड्राइवर जो है मेल एंड फीमेल रहेंगे और ये मेल एंड फीमेल का कॉम्बिनेशन मिलके जो है आपकी टीम को जितवाएगा। इस पूरे रेस फॉर्मेट को किस तरीके से कंडक्ट किया जा रहा है और क्या इसके पीछे आइडिया है उसके बारे में हमने डिस्कस करी थी हमारे पिछले वीडियो में, जिसके ऊपर आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस तरीके से ये रेस कंडक्ट की जाएगी और क्या इसका फॉर्मेट रहने वाला है। तो जो जेंडर इक्वालिटी का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे वो मुझे बहुत अच्छा लगा कि सेम टीम से दोनों मेल एंड फीमेल आएंगे और उसके साथ जो है कॉम्पीट करके अपनी टीम को जिताएंगे। तो ये जो जेंडर इक्वालिटी है वो बहुत यूनिक और बहुत यूएसपी वाला पॉइंट है इस motorsports इवेंट के अंदर। तो जो फोर पॉइंट है जो सबसे डिफरेंट बनाता है इस पूरे टूर्नामेंट को या फिर पूरे motorsports इवेंट को, वो है इसकी व्हीकल। अब व्हीकल की बात करी जाए तो ये व्हीकल जो है एक नॉर्मल व्हीकल या फिर जिस तरीके की व्हीकल हम motorsports में देखने की हमें आदत है वैसी नहीं है। ये जो एक एसयूवी ट्रक है, स्पेशली इलेक्ट्रिक। तो इलेक्ट्रिक का कॉन्सेप्ट सबसे पहले आया था वो हमारा फार्मूला ई के अंदर आया था, लेकिन अब जो है हम उसको बहुत हार्श कंडीशन के अंदर टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे एसयूवी ट्रक्स को जो है यहाँ पे लाया गया है और इसके अंदर पार्टिसिपेट जो कर सकते हैं वो बोथ इंडिपेंडेंट भी कर सकते हैं और मैन्युफैक्चरर्स भी कर सकते हैं, व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स। तो इस व्हीकल Odyssey 21 की अगर मैं बात करूँ तो इसका कॉन्फ़िगरेशन जो ओवरऑल लेंथ है वो है हमारा fourteen four thousand four hundred and one M M. Overall width जो है वो इसकी twenty three hundred, overall height जो है वो eighteen sixty four M M है और फ्रंट ट्रैक जो है इसका 1998 है, रियर ट्रैक भी जो है इसका 1998 है। अब बात करी जाए इसके राइड हाइट के बारे में तो 450 एम एम है। व्हील बेस जो है 3001 एम एम है। टोटल वेट जो है वो 1780 केजीज़ है। बैटरी कैपेसिटी जो है 400 किलोवाट आवर की है और for usable energy. And power की बात करी जाए तो यहाँ पे जो है फार्मूला ई के सेम मोटर्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे डुअल मोटर्स हैं। तो ये पावर कॉन्फ़िगरेशन जो है वो 250 किलोवाट के मोटर है, जो बेसिकली हमारे 550 ब्रेक हॉर्स पावर के अराउंड होते हैं। टॉर्क जो आपको इससे देखने को मिलेगा वो हमारे 920 न्यूटन मीटर्स का देखने को मिलेगा।
और ये सारी चीज़ें जो हैं, इसका सस्पेंशन ट्रैवल जो सबसे डिफरेंट है वो है हमारा 385 mm। तो टोटली ऑफ रोड कंडीशंस के अंदर ये व्हीकल डेवलप की गई है इलेक्ट्रिक के लिए, और इसकी जो डेवलपमेंट की गई है वो हमारा स्पार्क इन रेसिंग टेक्नोलॉजी ने करी है। तो ये जो व्हीकल है, सबसे पहले जो इसका फर्स्ट प्रोटोटाइप डेवलप हुआ था वो 2019 अप्रैल में हुआ था। उसके बाद इसकी टेस्टिंग हुई एंड दिसंबर 2020 के अराउंड जो है उन्होंने ये व्हीकल सारी टीम्स को हैंड ओवर कर दी थी with full configuration and ready to road ready to ride conditions के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2019 से ये कॉन्सेप्ट चालू हुआ, 18 से चालू हुआ और 2021 में जो है इसकी शुरुआत हो रही है। तो बहुत बड़ी प्लानिंग लगती है, गाड़ी डेवलप करने में टाइम लगता है, और जिस तरीके की ये व्हीकल है specially electric dual motor four wheel drive, तो ये जो है हमें एक नए कॉन्सेप्ट की तरफ ले जा रही है। और दूसरा जो ये vehicle road race to road का जो कॉन्सेप्ट है उसको भी बहुत अच्छे से फुलफिल कर रही है, क्योंकि एसयूवी जो है बहुत सारे लोगों को पसंद है, स्पेशली अगर मैं बात करूँ इंडिया की। तो मुझे लगता है कि ये जो कॉन्सेप्ट है या फिर जो इसकी व्हीकल है वो भी बहुत डिफरेंट है जितने भी motorsports इवेंट रहे हैं उनसे। लास्ट पॉइंट जो यहाँ पे आता है वो है हमारा ट्रांसपोर्टेशन का। देखिए, अब आपके पास टीम है, आपके पास कॉन्सेप्ट है, आपके पास गाड़ी है, आपके पास ट्रैक है, लेकिन उस ट्रैक तक पहुँचने के लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन का ज़रिया चाहिए, उस व्हीकल को कैरी करने के लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन का ज़रिया चाहिए, अपनी टीम को ले जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन चाहिए। तो यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल हो रहा है वो ये है कि वो यहाँ पे एक शिप का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इस शिप की अगर बात करी जाए तो सेंट हेलिना इस शिप का नाम है, और ये शिप जो जब ली गई थी इस Extreme E टीम के द्वारा, तब ये जो है एक डिस्कार्डेड कंडीशन के अंदर थी। इसके अंदर जो है बहुत सारा पेंट वर्क किया गया, मेटल वर्क किया गया और सारे चीज़ों को इस तरीके से डेवलप किया गया ताकि वो जो है हमारे इन्वायरमेंट को इम्पैक्ट ना करें। क्योंकि Extreme E का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो यही है कि वो हमारे इन्वायरमेंट अवेयरनेस को बढ़ाना चाहते हैं, इन्वायरमेंट के ऊपर इम्पैक्ट जो है वो कम करना चाहते हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और शिप का इस्तेमाल जो है वो यहाँ पे कर रहे हैं ताकि जितने भी motorsports इवेंट हैं उनसे अलग जो है वो हमारे कार्बन न्यूट्रलिटी को कम कर सकें। क्योंकि अगर बात करी जाए वर्ल्ड फेमस रेसिंग के बारे में, एफ वन के बारे में, तो वहाँ पे जो है तीनों मोड का इस्तेमाल होता है। शिप का भी इस्तेमाल होता है, प्लेन्स का भी इस्तेमाल होता है और मेजरली जो इस्तेमाल होता है वो हमारा रोड ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल होता है। तो इनसे जो है पॉल्यूशन ज़्यादा होता है और इनका कॉन्सेप्ट ये है कि हम पॉल्यूशन लेवल को कम करें। दूसरा जो इसको ड्राइव करने के लिए जो सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारा काइट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब काइट टेक्नोलॉजी क्या होती है कि विंड पावर के थ्रू जो है एक काइट शेप बनाई जाती है जिसके थ्रू जो है ये हमारे शिप को ड्राइव देंगे। तो यहाँ पे भी जो है ये एनर्जी सेव करने का कॉन्सेप्ट इन्होंने शिप के ऊपर भी लगाया है। तो ओवरऑल जो है मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छी motorsports इवेंट रहने वाली है और आप सभी लोगों को देखना चाहिए।
इसका पहला इवेंट जो है सैटरडे को हुआ था और जब तक ये वीडियो आएगी मुझे लगता है कि इसकी जो संडे की रेसिंग है वो भी फिनिश हो जाएगी। उसके बारे में जो है मैं आपको अपने इंस्टाग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आपने वो मेरे को इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लें, उसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे जो है मैं ऐसे रेसिंग टेक्नोलॉजीज़ के बारे में या फिर रेसिंग के बारे में जो है टाइम टू टाइम आप लोगों को अपडेट देता रहता हूँ। तो ये जो ओवरऑल मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा कि क्यों Extreme E जो रेसिंग है वो डिफरेंट है हमारे जितने भी रेसिंग कॉन्सेप्ट अभी तक रहे हैं। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को। और आपके पास कोई भी सुझाव है या फीडबैक है तो हमें कमेंट करके नीचे ज़रूर बताएं। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और अपना ध्यान रखें।